हेलो एवरीवन, अभी त्योहारों का समय स्टार्ट हो गया है और हर पूजा में हम नारियल फोड़ते हैं। तो अभी इतने सारे नारियल जमा हो जाते हैं तो करे तो करे क्या, अगर ज़्यादा दिन यूज़ नहीं करे तो ख़राब हो जाता है। तो आज हम देखेंगे कि इसको सालों साल कैसे store कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम नारियल को कुछ इस तरह से फोड़ लेते हैं, उसका पानी निकाल लेंगे। अब गैस ऑन करके कढ़ाई में पहले थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं। पानी डालकर इसको ऊपर स्टैंड रख लेंगे और इसके ऊपर छन्नी रख लेना है। अगर ये सब आपके पास नहीं है तो नॉर्मल जो हम इडली बनाते हैं, इडली बनाने के बर्तन का भी यूज़ कर सकते हैं। तो नारियल को ऐसे उल्टा रखकर इसको ढक्कन लगा के सिम में हमें पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना है। अब पंद्रह मिनट के बाद जो है गैस बंद करके देखते हैं हम कैसे पका है ये। तो कुछ इस तरह से पक जाता है। तो आप सोचेंगे कि इसको स्टीम करने की क्या ज़रूरत है, तो देखिए स्टीम करने से कितने फ़ायदा होते हैं। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाए, बहुत ज़्यादा ठंडा मत करिएगा, हल्का सा ठंडा हो जाए तो इसको चाकू की सहायता से कुछ इस तरह चारों तरफ हम हल्का छुड़ा देते हैं। नहीं तो अगर नॉर्मल अगर नारियल करेंगे ना तो इसको निकालना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो देखिए बहुत ही इजी तरीके से वो बाहर निकल जाती है, क्योंकि ये स्टीम की वजह से बहुत सॉफ्ट हो जाती है। देखिए ऐसे एक बार करने से चारों तरफ बहुत इजी तरीके से निकल जाता है। इसी तरह हम दूसरे नारियल का भी निकाल के रख लिए हैं, तो दोनों नारियल बहुत इजी तरीके से निकल जाएगा। और दूसरा ये है कि जब इसको हम जैसे आलू जो छिलते हैं उससे आप इसको छिलका निकालने से बहुत इजी तरीके से निकल जाता, बहुत हमें कोई भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती। देखिए कितना प्यारा सा वाइट कलर का पूरा छिलका निकल जाता है। इसी तरह दोनों को हम निकालने के बाद उसको चाकू की सहायता से छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेते हैं। देखिए कितने इजी तरीके से कट जा रहा है ना, मतलब स्टीम करने के इतने फ़ायदे होते हैं। अब इसको अच्छे से काटने के बाद एक मिक्सी जार में डाल लेंगे और इनको बहुत अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे। देखिए एकदम अच्छे से फाइन पाउडर बन गया है। अब गैस ऑन करके कढ़ाई में हम इन पाउडर को डाल लेते हैं और आँच को सिम में रखना है क्योंकि ये बहुत जल्दी लाल हो जाता है। सिम में हम इसको एक से दो से तीन मिनट के लिए हल्का सा फ्राई करेंगे ताकि वो एकदम खिला खिला हो जाए। आप देख सकते हैं एकदम ही खिला खिला है, ऐसा लग रहा है कि जैसे मार्केट से लाया हुआ नारियल जैसे होता है ना, वैसा पाउडर दिख रहा है ना। अब इसको ठंडा करने के बाद किसी बर्तन में नहीं तो किसी डब्बे में store कर लीजिए। बस जिसमें भी आपको यूज़ करना है, पोहे में, लड्डू बनाने में, आप इसको store करके जब आपको ज़रूरत है तब इसका यूज़ कर सकते हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल.